हलो आप सुफ़ी खाट से स्वाय था हमारी नई वीडियो में दोस्तोork बैग आप देख सकते हो यह मेरा नए स्टूडियो है और नए स्टूडियो में olduğunu को विडियो को रिएख कर रहा हूँ इस update को अच्छे से अगर समझ लोगे तो आपके views भी बहुत जल्दी grow होना start हो जाएंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो हम आ चुके अपने mobile के screen पे आपको mobile के screen नजर आ रही है और जैसे ही आप अपने वाइटी स्टूडियो में जाओगे तो दोस्तो आपको अपना channel open कर लेना और जैसे ही आप यहाँ पे आज आओगे उसके बाद आपको view more पे click कर देना है तो दोस्तो यहाँ पे आपको अगली slide पे जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हो one way to grow is getting more to return यहाँ पे आपकी returned audience की बात की जा रही है मेरा graph बहुत कम है 6% returning audience है और 94% मेरे new viewers है वो मेरी videos को देख लेती हैं लेकिन उसके बाद मेरे channel को subscribe नहीं करते हैं और जो 6% audience है वो मेरी अपनी खुद की audience है जो regular videos को देखती है तो guys आपको returning audience पे ज्यादा focus करना चाहिए उसके लिए क्या करना चाहिए वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा उसके बाद आप अगली slide पे जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो you want our new viewers with this मैंने इन तीन वीडियो से 57k views तीन महीने में gain किये हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो वो तीन वीडियो उजवल कुल करनी YouTube channel ये एक वीडियो मैंने बनाई थी इस पे भी अच्छे खासे views आया है उसके बाद इस वीडियो के views आएंगे 10,000 और उसके बाद आप देख सकते हो कि 4,000 गंटे को कैसे complete करना है ये तीन topic मैंने complete किये थे अब mostly आपको क्या करना चाहिए अगर आपकी वीडियो यहाँ पे जो भी तीन वीडियो आपको दिखाई जाएंगी उसी topic पे आपको और वीडियो बनानी है ताकि आपकी returning audience आपके channel पे वापिस आ जाए तो उसे आप returning audience पे कैसे convert कर सकते हो ये तीनों article आप open करके read कर सकते हो और हम last slide पे जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो discover more way in which you can make the most of trend और यहाँ पे आपको यही चीज़ बताई जा रही है guys कि आपको returning audience पे focus करना चाहिए और returning audience को आपको still कैसे रखना चाहिए अपने channel पे तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो trending topic होता है उस पे ही आपको video बनानी चाहिए और video बहुत ही मस्त बनानी चाहिए क्योंकि अगर आपकी new audience आपके साथ जोड़ती है तो वो returning audience में automatically convert हो जाएगी अगर आपका content अच्छा होगा तो I hope कि आप समच चुके होंगे कि YouTube के इस update से आप अपने channel को कैसे grow कर सकते हो I hope कि आपको video चलागा होगा अगर आपको video चलागा तो please video को like कर देजिएगा अगर आप हमारे channel पर नहीं हो तो please हमारे channel को subscribe कर देजिएगा ताकि ऐसी ही video आप तक सबसे पहले पहुन सके तो चलिए मैं मिलता हूँ नए video में जाए